आगच्छन्तु विद्यार्थिनः, व्याकरणे सन्धिं पठामः और सन्धि में हम चर्चा कर रहे थे व्यंजन सन्धि के बारे में। बच्चों व्यंजन सन्धि की हमने परिभाषा पढ़ ली, इसके अलावा व्यंजन सन्धि का जो पहला भेद था इष्टुत्व सन्धि, उसके बारे में हमने अध्ययन कर लिया। आइए अब भाग दो में हम इष्टुत्व सन्धि की चर्चा करेंगे बच्चों। और इष्टुत्व सन्धि वे उसी योग विशिष्ट सन्धि का एक उदाहरण है, एक प्रकार है। आइए चलते हैं, पुनः सर्वेषां स्वागतम। पिछले भाग में हमने देखा था स्तोश्चुनाश्चु और अब हम पढ़ेंगे इष्टुनाष्टु। बच्चों क्या पढ़ेंगे? इष्टुनाष्टु। और इस ये सूत्र है, लेकिन इससे पहले मैं क्या लगा देता हूं, इस्तो लगा देता हूं, इस्तो लगा देता हूं मेरे हिसाब से। तो क्या कहता है बच्चों, देखो सकार और तय वर्ग, सकार और तय वर्ग यानी त थ द ध न के स्थान पर क्रमशः सकार और ट वर्ग हो जाता है। शकार और ट वर्ग में से किसी का भी योग होने पर, यानी इष्टो स ओ ट वर्ग का योग शकार और त वर्ग के आगे पीछे किसी भी तरफ हो सकता है प्यारे बच्चों। यानी समझो, बहुत सरल भाषा में समझाऊंगा आपको। यानी इस्तो का, इस्तो का क्या हो जाता है, इष्टु हो जाता है, बस ये समझने की बात है। इस्तो में आप समझते ही हो इस्तो क्या होता है, इस्तो होता है श और त वर्ग, श त थ द ध और न, ये होता है। और इष्टु क्या होता है बच्चों, इष्टु होता है स और ट वर्ग, ट ठ ड ढ और न। तो इस प्रकार से बच्चों इस्तो का इष्टु हो जाता है, इस्तो का क्या हो जाता है, इष्टु हो जाता है। इष्टु के आगे या पीछे होने पर इष्टु यहां भी हो सकता है, आगे भी हो सकता है और पीछे भी होता हो सकता है। तो इससे का ये श हो जाएगा, त का ट, थ का ठ, द का ड, ध का ढ, न का न हो जाता है प्यारे बच्चों। आगे मैंने सारणी से भी स्पष्ट किया, देखो इष्टु आगे भी हो सकता है और इष्टु पीछे भी हो सकता है। तो इस इस्तो का क्या हो जाएगा, इष्टु हो जाएगा। स का श, त का ट, थ का ठ, द का ड, ध का ढ, न का न हो जाता है। प्यारे बच्चों देखो अब समझो, पहला है श का श, यानी रामश, प्लस के पहले क्या है श, यानी इस्तो है, और प्लस के बाद में क्या है इष्टु है, और इसका इस्तो का इष्टु हो जाएगा, क्या हो जाएगा, इस श का ये स हो जाएगा बस, क्योंकि प्लस के बाद में क्या है इष्टु, तो रामस टीकते, रामस टीकते। उसी प्रकार से तत् प्लस टीका, तत् प्लस टीका, और क्या बनेगा तट्टिका। क्या बन जाएगा बच्चों, तट्टिका बन जाएगा।
उसी प्रकार से उद प्लस डीन है, उद प्लस डीन है तो क्या बनेगा? उड्डीन है। क्या बनेगा? उड्डीन है। और ध का ढ होता है, इसके उदाहरण भी देखेंगे बच्चों, लेकिन न का क्या हो जाता है? न हो जाता है। जैसे कृष, ये बच्चों कृष है ना, यहाँ न नहीं था ना, कृष है, कृष प्लस न, और इसमें प्लस के पहले क्या है? इष्टु है, और प्लस के बाद में क्या है? इस्तो है, और प्लस के पहले इष्टु होने के कारण यहाँ इस न का ये न हो जाता है और रूप क्या बनेगा? कृष्ण है। आइए देखते हैं और उदाहरण समझेंगे समझेंगे बच्चों। रामस प्लस षष्ठ है, रामस प्लस षष्ठ है, प्लस के पहले क्या है? इस्तो, और प्लस के बाद में क्या है? इष्टु। ये समझ में आ रही है बात? तो इस इस्तो का क्या हो जाएगा? इष्टु हो जाएगा, यानी इस स का ये स हो जाएगा बच्चों, ये स। रामस षष्ठ क्या बना? रामस षष्ठ है। उसी प्रकार से पेश प्लस ता, पेश प्लस ता में प्लस के पहले क्या है? इष्टु, और प्लस के बाद में क्या है? इस्तो। तो इस इस्तो का क्या हो जाएगा? इष्टु हो जाएगा, यानी टा हो जाएगा। टा का क्या हो जाएगा? टा हो जाएगा। तो रूप क्या बनेगा? पेष्टा। क्या बनेगा बच्चों? पेष्टा। उसी प्रकार से चक्रिन प्लस ढोकसे, चक्रिन प्लस ढोकसे, और चक्रिन ढोकसे में बच्चों न है, बच्चों क्या है? न है, और न का क्या हो जाएगा? ये न हो जाएगा। देख लो, चक्रिन प्लस ढोकसे, और इस न का क्या हो जाएगा? न हो जाएगा, चक्रिन ढोकसे बन जाएगा। उसी प्रकार से देखो कृष यानी टू है प्लस के बाद पहले, और प्लस के बाद में इस्तो है, और इस न का क्या हो जाएगा? न हो जाएगा। कृष्ण रामस टीकते, रामस टीकते, प्लस के पहले क्या है? इस्तो, और प्लस के बाद में क्या है? इष्टु। तो इस इस्तो का क्या हो जाएगा? इष्टु हो जाएगा। रामस टीकते, ये हो जाएगा ये श। उसी प्रकार से तत् प्लस टीका, प्लस के पहले क्या है? इस्तो, और प्लस के बाद में क्या है? इष्टु, और इस तय का क्या हो जाएगा? ट हो जाएगा प्यारे बच्चों, और रूप क्या बनेगा? तट्टिका। उसी प्रकार से सस प्लस थ, सस प्लस थ, और सस प्लस थ है बच्चों, तो प्लस के पहले क्या है? इष्टु, और प्लस के बाद में क्या है? इस्तो, तो इसका थ का क्या हो जाएगा? ठ हो जाएगा बस। तो षष्ठ, हमारी जो सारणी है ना, देख लो, इस सारणी को देख लो, आगे या पीछे कहीं भी हो सकता है। स और त वर्ग का स और ट वर्ग हो जाता है प्यारे बच्चों। आइए, उद प्लस डीन, प्लस के पहले क्या है? इस्तो, और प्लस के बाद में क्या है? इष्टु, और इस द का क्या हो जाएगा? ड हो जाएगा, और रूप क्या बनेगा? उड्डीन। क्या बनेगा? उड्डीन है प्यारे बच्चों। आइए आगे देखते हैं। अगला सूत्र है नए पदांता टोर नाम है। बच्चों ये सूत्र आपके अच्छे समझ में आया होगा ऐसी आशा करता हूं। उसी का एक प्रकार है, वहां इस्तो का हमने इश्चू किया था, अब यहां हमने इष्टो इष्टु कर दिया है इस्तो का। वहां इश्चू का योग था, यहाँ इष्टु का योग है। आइए अगला सूत्र देखते हैं बच्चों इसी सन्धि में, नए पदांता टोर नाम।
यानी पदांत ट वर्ग के बाद में, यानी पदांत मैंने आपको पहले भी समझाया था बच्चों। पदांत क्या होता है प्यारे बच्चों? पदांत होता है शुभ तिंगंतम पदम, यानी पद जिनके अंत में होता है वो क्या होते हैं? पदांत होते हैं, अर्थात विभक्ति से युक्त होते हैं। जैसे सट सट, यहाँ विभक्ति है बच्चों, यहाँ प्रथमा विभक्ति का एक वचन है। उसी प्रकार से पदांत ट वर्ग के बाद में, यानी पदांत में ट वर्ग होना चाहिए। हमने एंगो पदांता दति देखा था बच्चों, ए और ओ पद के अंत में था वहां, यानी पूर्व रूप संधि में पढ़ा था। और यहां क्या है? पदांत ट वर्ग के बाद में ट है, देखो ट ट है दोनों तीनों जगह के बाद में क्या हो? बाद नाम भिन्न सकार, नाम के अलावा कोई दूसरा सकार हो, स हो, यानी ये श हो, और इसके अलावा तय वर्ग को तय वर्ग हो तो उसको ष्टुत्व नहीं होता है, यानी उसमें ष्टुत्व संधि नहीं होती है। जैसे पद है षट, पदांत है बच्चों, इसके बाद में श है तो यहाँ ष्टुत्व नहीं होगी, षट संत ही बनेगा। उसी प्रकार से सट प्लस ते, सट प्लस ते बच्चों यहाँ मूल क्या है? सट प्लस ते में तय वर्ग है, तय है, और तो इसको भी ष्टुत्व नहीं होगा। उसी प्रकार से सट संति, और यहां भी ये का यही रह जाएगा प्यारे बच्चों। अगला सूत्र देखते हैं, अनामनावती नगरीणाम इति वाच्यम। वार्तिक है बच्चों, अनामनवती नगरीणाम इति वाच्यम। यदि षड के बाद में, यदि षड के बाद में क्या हो, नाम हो, नवती हो, नगरी हो, तो न को न हो जाता है। न को क्या हो जाएगा? इस न को न हो जाता है, तथा सड़ के डे को भी क्या हो जाता है? न हो जाता है प्यारे बच्चों, इस डे को न हो जाता है और इस न को भी क्या हो जाता है? न हो जाता है। तो सड़, इसमें मूल शब्द है प्यारे बच्चों सस, और सस से क्या बना? सट, और सट से सड़ बना, और इस डे को भी न हो गया, और आगे नाम और नवती और नगरी का जो न है उसका भी न हो गया प्यारे बच्चों, और रूप क्या बनेगा? षणनाम। उसी प्रकार से षणनवती, उसी प्रकार से षणनग्र्य। तो बच्चों षट के बाद में नाम नवती नगरी हो तो न को न और डे को भी न हो जाता है, टे को भी न हो जाता है। अगर टे भी अगर लिखते हैं तो उसको भी न हो जाता है प्यारे बच्चों। आइए आगे देखते हैं बच्चों इस संधि का अंतिम सूत्र तोषी। तोषी का मतलब समझो, तो, तो यानी तय, और सी का मतलब श, यानी तय वर्ग के बाद में क्या हो? स वर्ग, स हो, यानी तय वर्ग के बाद में श के रहने पर भी ष्टुत्व नहीं होता है। सन प्लस षष्ठ है, सन षष्ठ है। तो बच्चों तोसी हुआ, तो हमारा तोषी सूत्र में क्या है कि कि तय वर्ग के बाद में यदि कोई मूर्धन्य शकार हो ना तो भी ष्टुत्व सन्धि वहां नहीं होती है प्यारे बच्चों। तो हमने ये पढ़ लिया। इसके अलावा सड़ के बाद में नाम नवती नगरी हो तो न को ण तथा सड़ के ड को ण हो जाता है। इससे पहले प्यारे बच्चों न पदांता टोर नाम है, यानी पदांत तय वर्ग के बाद में नाम भिन्न सकार तथा तय वर्ग को ष्टुत्व नहीं होता है प्यारे बच्चों। तो सट प्लस अंत है तो यहाँ ष्टुत्व नहीं हुआ था। आइए इससे पहले और हमारा जो मूल सूत्र है बच्चों, इसी से प्रश्न ज्यादा उठाए जाते हैं, यानी ष्टुत्व सन्धि में इष्टु ना अष्टु अगर आपने पढ़ लिया, यानी इस्तो का इष्टु हो जाता है इष्टु के योग में, आगे हो या पीछे हो। तो इस प्रकार से बच्चों ये तीनों चारों सूत्र आपके अच्छे समझ में आए होंगे और ये सन्धि भी आपके अच्छे से समझ में आई होगी। इसी आशा और विश्वास के साथ जस्त्व सन्धि के साथ में फिर मिलते हैं। धन्यवाद, नमो नमः।